हरिगाना में 46 सीटों बच्चुनाव लेडर ही आप प्रचात करने नहीं गए केजरीवाल बता दे कि हरिगाना में विधासा बच्चुनाव आखरी पड़ाओं पर पहुँच गया है भारती जनता पार्टी और कॉंग्रेस का शीर्स नेतरत जनता की बीच जा रहा है लेकिन आमादमी पार्टी के राश्री सयोज अर्विन केजरीवाल प्रचाल की पिप्चर से पूरी तरह गायब है हर्याना में आमादमी पार्टी आधी से ज़्यादस सीटों पर चुनाव लड़ रही है बावजूद इसके केजरीवाल केंपल से पूरी तरह नदारध है दिल्ली की सत्ता पर काविज आमाद्मी पार्टी हरियाना की कुल 90 में से 46 विदान सबाज सीटों पर चुनाओ लड़ रही है दिल्चस बात यह है कि हरियाना दिल्ली से सटा है और मुख्य मंतरी अर्विन केजरिवाल का ग्री राज भी है लेकिन अब तक उन्होंने यहाँ एक भी रैली या जन सबाद नहीं की है अर्विन केजरिवाल हरियाना में चुनाओ प्रचार के लिए क्यों नहीं पहुँचे हैं इस सवाल पर हरियाना के चुनाओ प्रभारी और आम अर्विपार्टी के राज सबासर्द सुशील गुपता ने मीडिया से बात चीत करते हैं बताया कि हरियाना चुनाओ में केजरिवाल की गैर मवजूदगी के पीछे सुशील गुपता ने समय की कमी को कारण बताया साथ ही ये भी बताया कि दिल्ली में चुनाओं होने जा रहा है और अर्विंद केजरीवाल वहां वेस्थ है पार्टी की दूसरे बड़े नेताओं के प्रचार में ना जाने पर भी सुशील गुपता ने दिल्ली चुनाओं का हवाला दिया साथ ही उन्होंने ये भी का कि पार्टी के विधायक चुनाओं प्रचार के लिए पहुँच रहे हैं बता दे कि केजरीवाल की हरियाना में अनुपस्थिती इसलिए भी चर्चा का विशे बन रही है क्योंकि केजरीवाल का यहां खास ध्यान रहा है हाल ही में हुए लोगसवत चुनाओं में आम आदमी पार्टी ने जेजेपी के साथ मिलकर चुनाओ लड़ा था लेकिन दोनों पार्टीों को एक भी सीट नहीं मिल पाई थी और बाद में दोनों का साथ छूट गया था आम आदमी पार्टी अपने दम पर 50-30 से जादा सीटों पर चुनाओं लड़ रही है लेकिन पार्टी का शीर्स नेतरत चुनाओं से बिलकुल दूर है सुशील गुपता ने बताये कि अभी तक अर्विन केजरीवाल के हरियाना आने का कोई प्लान नहीं है बतारी कि हरियाना में 21 ओक्टूबर को मतदान है लिहाजा 19 ओक्टूबर को चुनाओं प्रचार का आखरीद दिन है